हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो मैं चैनल फनान लॉर्न विद किड्स आज तक हमने काफी सारी एक्टिविटीज शेयर की है ब्रेइन बूस्टिंग एजुकेशनल गेम्स फण गेम्स आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं मेमरी गेम्स इससे बच्चों की मेमरी काफी स्ट्रॉंग होती है और आगे चलके स्टडीज में भी इसका काफी बेनिफिट होता है तो चले देखते हैं आज की एक्टिविटीज किया है बट उससे पहले प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल एंड शेयर वीडियो तो हम फॉर्स अक्टिविटी स्टाट करते हैं इसके ल है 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 वेरी गुड़ ना इस तरह से वराइटी ऑफ कॉम्बिनेशन बना के आप ये गेम काफी बार खेल सकते हैं बच्चों का मेमरी काफी अच्छे से शाप होता है क्योंकि इसमें उन्हें हर अबजेक्ट का एक्शन याद रखना है और उतने ही पास्ट उन्ह हो चेंज करनी है अक्शन वेरी गड़ चाप समयरा नेक्स्ट अक्टिवटे देखते हैं हम इसके लिए आपको सिंपली पांच कलर के स्केच्चमेंस लेने हैं हर पैन के आगे कोई भी एक लेटर रखे बच्चों को याद करना है कौन से लेटर का कौन सा कलर है कि इसके बा उन्हीं याद करके वो लेटर से अरेंज करने हैं नेक्स्ट अक्टिविटे हमारी फ्लाश कार्ट से रिलेटेड है इस तरह से फ्लाश कार्ट लेने है आपको हर टाइप के दो फ्लाश कार्ट होने चाहिए इस तरह से अरेंज कीजे और बच्चों को याद रखने के लिए बोलिए उनकी position क्या है जैसे हर animal के flash card की position क्या है वो उन्हें द्यान में रखनी है बात में उन्हें eyes close करने के लिए बोल दीजिए सारे card उल्टे कर लीजिए फिर उन्हें कोई भी एक card open करना है और same similar card दुसरा कहा पर है उसकी position क्या है वो उन्हें find out करना है इस तरह से उन्हें हर card की position याद रखनी है और right guess करना है पहले यह game मैंने सिफ 6 cards के साथ खेला था उसके बाद आप ज्यादा cards यूज़ करके भी similar game खेल सकते हैं इससे वच्चों का और भी concentration level और memory increase होता है अगर आपके पास animal flash cards नहीं है तो आप इस तरह से उन्हों भी ले सकते है नेक्स activity हमारी काफी हाइड कर सकते हैं दूसरी जगा पर लेके जाहिए या फिर मैंने जैसे side में box रखा है बाक्स में कोई भी एक चीज रखते हूंगी अब बाद में उन्हें आप eyes open करके गैस करने के लिए बूल सकते हैं कि कौन से चीज नहीं है तरह के गेम से बच्चों के मेमरी काफी शाप होती है नेक्साइम आप एक जगा एक चीज के जगा दो चीज चुपा सकते हैं और पोजिशन थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं यह हमारी लास्ट अक्टिविटी है लेकिन बहुत ही इंट्रेस्टिंग है इसके लिए आपको सिंपली टू ग्लासेश लेने हैं और किसी भी एक ग्लास के नीचे कोई भी एक ऑप्जेक्ट रख दीचिए बच्चों को पहले आप दो ग्लासेश के साथी खेलिए बच्चो को ध्यान रखना है कि कौन से ग्लास के नीचे ऑप्जेक्ट है और वो ग्लास कहा का पर जा रहा है उस तरह से उन्हें उस ग्लास को प्रॉपरली फॉलो करना है तो समयरा ने यहां पर राइट कैस किया है अगर बच्चे दो ग्लास के साथ कंपटेबल है तो आप थोर्ड ग्लास भी ट्राय कर सकते हैं और थोड़ा इस गेम को ट्रिकी बना सकते हैं आपको यह थोड़ा सा फास्ट खेलना है जैसे ग्लास की मॉवमेंट्स होती है बच् गूद्स पर वाचिं दिस वीडियो आपको आच की अच्टिविटी इस अच्छी लगी हो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल लाइक दिस वीडियो और फोलू में आ इंस्टराम थैंक यू बढ़ाई